Unlocking Animation Recent Panel Animation Android 10 Navigation Bar Music Keeps Me अगर आप Recent Animation Android 10 Nav Bar और साथ से साथ Unlocking Animation के Features को एक्टिवेट करना चाहते हो अपने Redmi के या Poco के किसी भी device के अंदर तो कुछ सिंपल से कंडिशन और फाइलो के जरूत परने वाली है तो सबसे पहले हम कंडिशन को देखेंगे उसकार फाइलो को देखेंगे और लास्ट में इंस्ट्रलेशन का प्रोसेस देखेंगे तो पहली कंडिशन यह है कि आप पकोई से भी device है Redmi का चाहिए वो Poco का डिवाइस हो जिसपे MIUI रन कर रहा है वो Android 10 के उपर run करना चाहिए यानि Android 10 based room होना चाहिए आप या तो official room यूज कर सकते हो या फिर MI room का या फिर EU का या फिर pro का या कोई other ठीक है सब पही काम करेगा बस condition यह है कि MIUI के room के उपर आपका Android 10 based होना चाहिए तब जाके आप यह benefit यूज कर पाऊगे पहला condition यह होता है दूसरा condition की आपका जो भी device है वो rooted होना चाहिए और आपको नहीं पता है कैसे root करना है तो i button में आपको वीडियो मिल जागा जिसे follow up करके आप root कर सकते हो अपने device को दूसी condition को follow up करने के बाद इस फाइल की जूरत पड़ेगी जो कि आपको मिलेगा प्लेश्टोर पे जिसका नाम है split ap के installer s ai jis आपको download करना है only on 3mb के file का size आता है 3 हो गया अब जूरत पड़ेगी file की उस file का नाम है यह हमेरसा है तो update होते रहता है तो सबसे latest वर्जन में आपको provide कर दूँगा अगर आप इस डैक इंस्टॉल करने की कोसिस करते हो तिया तो यह crash करेगा install नहीं होगा या आपका install हो गया तो आपका system launcher crash करने लग जाएगा और काम नहीं करेगा अब बढ़ते है installation के steps के उपर पहले request यह है कि आपने अगर अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करके notification को enable कर ले और next time की video की notification receive करने के लिए wait करें क्योंकि यहाँ पर मैं आपको काफे जादा interesting video जो everyday प्रवाइट करते रहता हूँ जिसका benefit आप everyday ले सकते हो अगर आप डावल टैप चेक नेब बार वगरा का option है लेकि Android 10 का justice कुछ भी नहीं है अगर मैं developer के option में लेके जाओं तो यहाँ पे आपको कोई SI features नहीं देखने को मिलता है अतरवाज कुछ लोग कहेंगे कि भाई तुम pro यूज करो इसमें by default मिला होगा तो ऐसा कुछ भी नहीं है यहाँ पे मैं आपको data enable करके दिखाने वाला हूं तो आपने देख लिया कि कुछ भी नहीं Android 10 के अंदर है जो कि मैं यहाँ आप by default enable करके आपको दिखाऊंगा कुछ steps को follow करके जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो अब सब कुछ complete ठीक हो जाने के बाद आपको अपने play store के और आना है जो आपने फाइले download की है इससे आपको open करना है open करने के बाद कुछ इस तरह के आपको layout technique को मिलेगा जहाँ पे आपको continue के उपर tap कर देना है कुछ इस तरह के आपको screen दिखाए देगा आपको इस setting के उपर tap करना है setting के उपर tap करने के बाद यहाँ पे एक installer नजर आएगा जो कि has के उपर है तो यहाँ पे आपको rooted वाला option को select करना है और कुछ तिर में यह root access लेगा तो आपको यहाँ पे दे देना है और फाइलों को browse करना है जहाँ पे आपने launcher को download करके रखा है इस पे tap करके tick करके select पे tap करना है यह auto installed होगा और आपको यहाँ पे Android 10 का है जो ने बार auto enable होते हुए नजर आएगा इस तरीके से installed हो जाएगा और आपका Android 10 का benefit यहाँ पे बिल दाएगा जिसके थुरू आप all features को यूज कर पाऊ गए जो कि मैंने आपको start-up पे दिखाया था कुछ इस तरीके के sliding का और यहाँ पर आप अगर आप इसे unlock करते हो तो आप देखोगे के unlocking का animation भी यहाँ पर आ गया साथ साथ अगर मैं recent के panel पे जाता हूँ करना है और इस option को on कर देना है जिससे आपका यह जो निब बार है वो हाइट हो जाएगा बाकि सारे animation आपको देखने को मिल जाएंगे तो इस तरीके से आप फुल फीचर्स का है जो एक्टिवेट कर सकते हो अपने फोन के अंदर और जो मिलने वाला है उसका benefit आप अभी ही उठा सकते हो अगर आपको यह लॉंचर पसंद नहीं आया या फिर आप फिर से बाई डिफोल्ट वाले पर जाना चाहते हो तो सिंपल उसके लिए आपको अ अनिस्ट्रोल पर टैप करना है जैसे आप अनिस्ट्रोल पर टैप करोगे आपको बाई डिफोल जो लॉंचर था वो दहीनी को मिलेगा और जितने फीचर्स में आपको दिखाया थे अक्टिवेट करके वो सारे फीचर्स आपको डिसेबल हो जाएंगे तो इस तरीके से अपने डिवाइस के अंदर है जो उठा सको तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाइज